अखिल भार्ती कॉंगरेस कमीटी द्वारा 36 भिलाई के युवा नेता मुहम्मद इर्फान खान को अरुणाचल प्रदेश में संपन होने वाले संग्रनात्मक चुनाओं के लिए अरुणाचल के इस्ट सियांग जिले का जिला निर्वाचन अधिकारी नियुक्त किया गया है अरुणाचल प्रदेश के इस्ट सियांग जिले का निर्वाचन अधिकारी नियुक्त होने पर इर्फान खान ने कॉंगरेस की राष्ट्री अध्यक्षा सोनिया गांधी, कॉंगरेस के लोगप्री वरिष्ट नेता राहूल गांधी, छतिसगर्ड के विकास पुरुष मु इडिया से चर्चा करते हुए कहा है कि वे अपने कर्मपत पर चलते हुए पार्टी में मिले दायित्वों का निर्वहन यथा संभव बहतर तरीके से करने का प्रयास करेंगे। उनके डिजलेशन होसनार और इसी हीतुब मुझे अरुनाचल प्रदेश का डियारो जो है अरुनाचल प्रदेश में इस यांग करके एक जगाए जिला है उसका मुझे जिला निवाचन अधिकारी नूट किया गया है इस बड़ी जिम्मेदारी के लिए मैं माननिय प्रदे करी है उपेश बगेल जी के संगठर में मैं फ्रदेश सची पहली बार बना माननिय ग्रह मंत्री स्रितामदर साहुजी द्वारा मुझे अलग-अलग जगाहों पे राजनीती की बारीकियों को समझने का मौका मिला और अपने कर्था वेपत पर चलते वे आज मैं जहां तक करेंगे जहां को पहुंचा हूं मैं सभी का बहुत आभार करता हूं और आश्वासन देता हूं और मैं आश्वास करता हूं सबको कि जो जो मझे जम्मेदारिया मिलेंगी मैं उन्हें जथा संभव कूंद करूँगा और उनको अपने उपर गारान में होने का मौकश करेंगे मैं कोशिश यकरूंगा कि हर एक व्यक्ति से मैं मिलूँ उनकी राय लूँ और उस राय कैनुसार में जो है अपने कार करूंगा और जो भी neutral होके मैं काम कर सकता हूं मैं करूँगा without fear and favor मैं एक अच्छी committee बनाने की पूरी खोशिश करूँगा